और आप गाज़बाद से खबार लेते हैं जहाँ पर मिठाई बनाते समय दुकान में आग लग गई आग लगने के चलते सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया कोतवाली थाना शुत्र के दिल्ली गेट के चौपला मंदर के पास ये आग लगी है गाज़बाद से तस्वीरे सामने आ रही है जहां पर बिठाई बनाते समय दुकान में आग लग गई जबर्दास तरीके से सिलेंडर फटा अविए तेज माका हुआ और उसके बाद आग चार उतरा शेल गई पोत्वाली थाना शुत्र के दिल्ली गेट के चौपला मंदर के पास का ये मामला बताया जा रहा है दमकल की गाड़ियों ने कई घंटे के बाद किसी तरह सो आग बर काक्त पार ग्रेटे नॉर्डर वेस्ट में पंशील ग्रीन एक सुसाइटी के पास एक कमपणी के वियर हाउस में आग लग गए इस घटना से वियर हाउस में रखा लाखो रुपे का सामान चलकर खाक हो गया आग लगने की वज़ह का अप्तेपता नहीं चल पाया है एतियात के तौर पर आसपास के कमपणीों को भी खाली करा दिया गया है और सभी को सुरक्षित बाहर निकाला गया दमकल की गाडियों ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया मौके पर सानिय पुलिस भी मौझूद रही विसरक थाना शुत्र की एक खटना बताई जा रही है और बिजनौर से खबर है जहांपर फोटो स्टेट की दुकान में आग लग गई शॉट सर्किट के चलते ही आग लगी देखते ही देखते ही आग में विकराग उठारन कर लिया और कुछ ही देर बाद आग पूरी तरसे दुकान को अपनी चप्रेट में ले गई आग लगते ही दुकान में रखा लाकों का सामा जलकर खाक हो गया सूशना पर पहुँची दमकल विभाग की टीम ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काब हो पाया शेहर को त्वालिशत्र के एक्स आर एस चौक के ए खटना बताई चारी है इस घटना में दुकान में रखा कम्प्यूटर, फोटो स्टीट की मशीन, प्रिंटर, सही प्लाक रूपे का सामान जलकर खाक हो गया और कैसकंज में एक बार फिर से रफ्तार का कहर देखने को मिला जहां पर आटो बचाने के चक्कर में एक कार पिड से जाठक राए के तीज अवास के साथ कार के पर खक्चे उड़ गए, घायलों को जिलास्पताल मैडमेट करा दिया गया आसा थाना सहावर शित्र के कास गंज रोड पर है, हादसे के दौरान तीनों लोग सहावर के रहने वाले बताये जा रहे हैं जो अलिकर जाए